Hello everyone, welcome to Study Smart Studio. आज हम एंशिएंट History में सीमावर्ती राजवंश के बारे में पढ़ेंगे। सीमावर्ती राजवंश में आज हम सेन वंश और वर्मन वंश के इतिहास को जानेंगे। सबसे पहले हम सेन वंश के इतिहास को पढ़ेंगे। सेन वंश के अभिलेखों के अनुसार सेन वंश के राजा मूलतः कर्नाटक के रहने वाले थे। सेन वंश की स्थापना सामंत सेन ने पश्चिम बंगाल के राण नामक स्थान पर की थी। सेन वंश के राजा मूलतः कर्नाटक के रहने वाले थे और सेन वंश की स्थापना सामंत सेन ने की थी। सेन वंश की राजधानी अलग-अलग समय में अलग-अलग स्थान पर थी। इसकी राजधानी नदिया, लखनौती और गौड़ नामक स्थान पर थी और सेन वंश की राजभाषा संस्कृत थी। सेन वंश के बारे में हमें जानकारी विजय विजय सेन की देवपाड़ा अभिलेख से प्राप्त होती है और कुछ साहित्य जैसे बल्लाल चरित्र ग्रंथ, अद्भुत सागर ग्रंथ और जयदेव के गीत गोविंद ग्रंथ से सेन वंश के इतिहास के बारे में जानकारी हमें प्राप्त होती है। यह है सेन वंश के शासक। सेन वंश की स्थापना सामंत सेन ने की थी। सामंत सेन के बाद हेमंत सेन, विजय सेन, बल्लाल सेन और लक्ष्मण सेन शासक हुए। कुछ इतिहासकार लक्ष्मण सेन को सेन वंश का अंतिम शासक मानते हैं, लेकिन लक्ष्मण सेन के बाद केशव सेन, विश्वरूप सेन और सूरसेन सेन वंश का शासक बनता है। सामंत सेन। सामंत सेन का शासनकाल 1070 से 1095 ईस्वी के मध्य में था। यह सेन वंश का संस्थापक था। सामंत सेन ने पश्चिम बंगाल के राण नामक स्थान पर छोटे से राज्य की स्थापना की थी। सामंत सेन के बाद उसका पुत्र हेमंत सेन शासक बनता है। इसका शासनकाल 1095 से 1096 ईस्वी के मध्य में था। सामंत सेन सेन वंश का संस्थापक था और इसने पश्चिम बंगाल के राण नामक स्थान पर सेन वंश की नींव डाली थी। सामंत सेन के बाद हेमंत सेन शासक बनता है, लेकिन उसका शासनकाल सिर्फ एक वर्ष के लिए था। हेमंत सेन के बाद विजय सेन शासक बनता है। इसका शासनकाल 1096 से ग्यारह सौ अंठावन ईस्वी के मध्य में था। विजय सेन सेन वंश का वास्तविक संस्थापक माना जाता है और यह हेमंत सेन का पुत्र था। सेन वंश का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? विजय सेन को। विजय सेन शैव धर्म का अनुयायी था और इसने देवपाड़ा में पृथ्वीश्वर शिव मंदिर का निर्माण करवाया था।
विजय सेन किस धर्म का अनुयायी था? शैव धर्म का। और इसने देवपाड़ा में प्रदनेश्वर शिव मंदिर का निर्माण करवाया था। विजय सेन ने परम माहेश्वर अरिराज वृष शंकर की उपाधि धारण की थी। विजय सेन ने परम माहेश्वर और अरिराज वृष शंकर की उपाधि धारण की थी। इसने अपनी राजधानी विजयपुर व विक्रमपुर को बनाई थी। विजय सेन ने अपनी दो राजधानियां बनाई थी, एक थी विजयपुर और दूसरी थी विक्रमपुर। विक्रमपुर वर्तमान में बांग्लादेश में है। इसने पाल वंश के राजा मदनपाल की राजधानी गौड़ पर अधिकार कर लिया था और मदनपाल को इस कारण मगध में शरण लेनी पड़ी थी। पाल वंश के राजा मदनपाल को विजयसेन ने पराजित किया और उसकी राजधानी गौड़ पर अधिकार कर लिया था। देवपाड़ा अभिलेख का निर्माण इसके दरबारी कवि उमापति धर ने की थी। देवपाड़ा अभिलेख का निर्माण किसने किया था? विजयसेन के दरबारी कवि उमापति धर ने। इस अभिलेख में विजयसेन की विजयों का उल्लेख मिलता है। देवपाड़ा अभिलेख किससे संबंधित है? विजयसेन से। कवि श्री हर्ष ने इसकी प्रशंसा में विजय प्रशस्ति की रचना की थी। कवि हर्ष ने विजयसेन की प्रशंसा में विजय प्रशस्ति की रचना की थी। विजयसेन की रानी द्वारा कनकतुला पुरुष महादान यज्ञ का आयोजन कराया गया था। विजयसेन की रानी थी, उसने कनकतुला पुरुष महादान यज्ञ का आयोजन करवाया था। जितना मैंने हाईलाइट किया है उतना आपको याद रखना है। विजयसेन के बाद बल्लाल सेन शासक बनता है। इसका शासनकाल ग्यारह सौ अंठावन से ग्यारह सौ उनहत्तर ईस्वी के मध्य में था। यह विजयसेन का पुत्र था और इसने गुणेश्वर की उपाधि धारण की थी। बल्लाल सेन ने गुणेश्वर की उपाधि धारण की थी। बल्लाल सेन एक उच्च कोटि का विद्वान था। इसने बल्लाल चरित्र, दान सागर और अद्भुत सागर ग्रंथ की रचना की थी। बल्लाल सेन एक उच्च कोटि का विद्वान था और इसने बल्लाल चरित्र, दान सागर और अद्भुत सागर ग्रंथ की रचना की थी। बल्लाल सेन ने कुलीनवाद नाम से एक आंदोलन चलाया था। बल्लाल सेन ने एक आंदोलन चलाया था कुलीनवाद नाम से। इसमें ब्राह्मणों, वैश्य व कायस्थ को श्रेष्ठ कहा था। इस आंदोलन में ब्राह्मण, वैश्य व कायस्थ को श्रेष्ठ कहा गया था। बल्लाल सेन ने कन्नौज से ब्राह्मणों को बुलाकर बंगाल में बसाया था। बंगाल में ब्राह्मणों को किसने बसाया था? बल्लाल सेन ने।
बल्लाल सेन के बाद लक्ष्मण सेन शासक हुआ। लक्ष्मण सेन वैष्णव धर्म का अनुयायी था और इसने परम भागवत की उपाधि धारण की थी। लक्ष्मण सेन किस धर्म का अनुयायी था? वैष्णव धर्म का। इसने अपनी राजधानी गौड़ के निकट लखनौती या लक्ष्मणवती को बनाया था। लक्ष्मण सेन ने अपनी राजधानी गौड़ के निकट लखनौती को बनाया था। लखनौती का आधुनिक नाम नदिया है। लखनौती का आधुनिक नाम क्या है? नदिया। लक्ष्मण सेन के दरबार में जयदेव, ढीजी, हलायुध और श्रीधर दास रहते थे। लक्ष्मण सेन के दरबार में अनेक विद्वान रहते थे, जिसमें प्रमुख जयदेव, ढीजी, हलायुध और श्रीधर दास थे। दरबारी कवि लक्ष्मण सेन के दरबारी कवि धोई ने पवनदूत की रचना की थी, जयदेव ने गीत गोविंद की रचना की थी और हलायुध ने ब्राह्मण सर्वस्व की रचना की थी। धोई ने पवनदूत की, जयदेव ने गीत गोविंद की और हलायुध ने ब्राह्मण सर्वस्व की रचना की थी। लक्ष्मण सेन ने अपने पिता भल्लाल सेन द्वारा प्रारंभ किए गए अद्भुत सागर नामक ग्रंथ को पूरा किया था। अद्भुत सागर ग्रंथ की रचना का प्रारंभ बल्लाल सेन ने किया था, लेकिन इसे पूरा लक्ष्मण सेन ने किया। अद्भुत सागर ग्रंथ में कुछ कविताएं श्रीधर दास के सदुक्ति कर्णामृत ग्रंथ से ली गई थी। अद्भुत सागर ग्रंथ में कुछ कविताएं श्रीधर दास के सदुक्ति कर्णामृत ग्रंथ से ली गई थी। लक्ष्मण सेन का न्यायाधीश व प्रधानमंत्री हलायुध था। लक्ष्मण सेन का न्यायाधीश व प्रधानमंत्री कौन था? हलायुध। 1202 ईस्वी में बख्तियार खिलजी ने बंगाल पर आक्रमण किया और इसकी राजधानी नदिया को जीत लिया था। 1202 ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक के सेनापति बख्तियार खिलजी बंगाल पर आक्रमण करता है और लक्ष्मण सेन की राजधानी नदिया को जीत लेता है। बख्तियार खिलजी के आक्रमण के बाद लक्ष्मण सेन पूर्वी बंगाल से आगे का शासन करता है। बख्तियार खिलजी जब आक्रमण करता है बंगाल पर तो लक्ष्मण सेन पूर्वी बंगाल में चला जाता है। आगे का शासन लक्ष्मण सेन पूर्वी बंगाल अर्थात बांग्लादेश से करता है। लक्ष्मण सेन के बाद केशव सेन और विश्वरूप सेन शासक बनते हैं। दशरथ देव ने विश्वरूप सेन को हराकर पूर्वी बंगाल में देव वंश की नींव डाली थी। दशरथ देव ने सेन वंश के अंतिम शासक विश्वरूप सेन को हराकर पूर्वी बंगाल अर्थात बांग्लादेश में सेन वंश की नींव डाली थी।
आपको सेन वंश के बारे में एक पॉइंट याद रखना है कि सेन शासक ने ही सबसे पहले हिंदी में अभिलेख उत्कीर्ण करवाया था। सेन शासकों ने ही सबसे पहले हिंदी में अभिलेख उत्कीर्ण करवाया था। अब हम वर्मन वंश के इतिहास को जानेंगे। वर्मन वंश मुख्यतः असम में फैला हुआ था। कामरूप का वर्मन वंश चौथी शताब्दी के मध्य में कामरूप में वर्मन वंश का उदय हुआ। प्राचीन काल में असम को कामरूप कहा जाता था। असम को प्राचीन काल में कामरूप कहा जाता था और चौथी शताब्दी के मध्य में कामरूप में वर्मन वंश का उदय हुआ था। इस वंश की स्थापना पुष्यवर्मन ने की थी और इसकी राजधानी प्रयाग ज्योतिषपुर थी। कामरूप की वर्मन वंश की स्थापना किसने की थी? पुष्यवर्मन ने, और इसकी राजधानी प्रयाग ज्योतिषपुर थी। पुष्यवर्मन का शासनकाल समुद्रगुप्त के समकालीन था। पुष्यवर्मन किसके समकालीन था? समुद्रगुप्त के। कालांतर में कामरूप पाल वंश का अंग बन जाता है। पुष्यवर्मन इस वंश का संस्थापक था और आगे चलकर कामरूप पाल साम्राज्य का अंग बन जाता है। यह है कामरूप के वर्मन वंश के शासक। पुष्यवर्मन इस वंश का संस्थापक माना जाता है। फिर इसके बाद अगला महत्वपूर्ण शासक भूतिवर्मन था। भूतिवर्मन का उल्लेख निधनपुर ताम्रपत्र अभिलेख में मिलता है। भूतिवर्मन का उल्लेख निधनपुर ताम्रपत्र अभिलेख में मिलता है। भूतिवर्मन के बाद अगला महत्वपूर्ण शासक सुस्थित वर्मन था। नालंदा मुद्रा लेख में सुस्थित वर्मन द्वारा दो अश्वमेध यज्ञ कराए जाने का उल्लेख है। नालंदा मुद्रा लेख में सुस्थित वर्मन द्वारा दो अश्वमेध यज्ञ कराए जाने का उल्लेख है। सुस्थित वर्मन का उपनाम हेमांक था और इसने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी, ऐसा बाणभट्ट की हर्ष चरित्र में उल्लेख है। सुस्थित वर्मन का उपनाम मृणांक था और इसने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी, ऐसा बाणभट्ट की हर्ष चरित्र में वर्णित है। सुस्थित वर्मन के बाद अगला महत्वपूर्ण शासक सुप्रतिष्ठित वर्मन था। सुप्रतिष्ठित वर्मन का उल्लेख डूबी ताम्रपत्र अभिलेख में मिलता है। इसमें बताया गया है कि गौड़ नरेश शशांक ने सुप्रतिष्ठित वर्मन को पराजित किया था। डूबी ताम्रपत्र अभिलेख में बताया गया है कि सुप्रतिष्ठित वर्मन को गौड़ नरेश शशांक ने पराजित किया था।
सुप्रतिष्ठित वर्मन के बाद भास्कर वर्मन शासक बनता है। यह वर्मन वंश का अंतिम महत्वपूर्ण शासक था। इसने कन्नौज के राजा हर्षवर्धन से मित्रता की थी। भास्कर वर्मन ने कन्नौज के राजा हर्षवर्धन से मित्रता की थी और यही इस वंश का अंतिम महत्वपूर्ण शासक था। इसके बाद वर्मन वंश पतन की ओर चला जाता है और पाल साम्राज्य का हिस्सा बन जाता है। नेक्स्ट वीडियो में हम कश्मीर के उत्कल वंश, कारकूट वंश के बारे में पढ़ेंगे। तब तक के लिए गुड बाय। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।